आज जो मैं आपको बड़ी खबर देने जा रहा हूं वो ये है कि अभी 31 अक्टूबर हुआ नहीं है, ये महीना पूरा हुआ नहीं है, एक नवंबर के बाद तनख्वाह मिलनी थी। पहले हफ्ते में जैसे मैंने कहा सात नवंबर तक उनके अकाउंट में तनख्वाह जानी थी, लेकिन दिवाली को मद्देनजर रखते हुए सभी लगभग चौंसठ हजार कच्चे और पक्के सफाई कर्मचारियों के अकाउंट में दिवाली के पहले अगले महीने की नवंबर की तनख्वाह उनके अकाउंट में पहुंच चुकी है। जो तनख्वाह उनके सात नवंबर तक जानी थी वो तनख्वाह उनके अकाउंट में ऑलरेडी पहुंच चुकी है, ताकि वो अपने बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ अच्छी दिवाली मना सकें। ना केवल तनख्वाह तनख्वाह दी गई है, दिवाली बोनस भी। पहले दिवाली बोनस के लिए भी उनको धरने प्रदर्शन करने पड़ते थे, डिमांड करना पड़ता था और इतने कई कई महीनों तक धरने करते थे। दिवाली बोनस भी लगभग तेईस करोड़ रुपए दिवाली बोनस उनके अकाउंट में पहुंच गया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि इस बार वो दिवाली बहुत धूमधाम के साथ अपने परिवार के साथ मनाएंगे। और ये उन दिल्ली के लोगों का नतीजा है कि उन्होंने एक ईमानदार सरकार को नगर निगम में मौका दिया। जैसे दिल्ली में पहले मौका दिया था, इतने काम हुए दिल्ली में, ऐसे ही अब नगर निगम के अंदर भी बहुत काम हो रहे हैं। तो मैं दिल्ली के सभी सफाई कर्मचारियों को खास तौर से आ, ये आ, बधाई देना चाहता हूं कि उनकी दिवाली इस बार बहुत अच्छी मनेगी। बीजेपी के कार्यकाल के दौरान छः छः महीने, आठ आठ महीने लोगों को तनख्वाह नहीं मिलती थी टाइम पे। अपनी तनख्वाह तक लेने के लिए लोगों को धरने प्रदर्शन करने पड़ते थे। हम देखते थे कि सत्तर अस्सी प्रतिशत टाइम लोगों का धरने प्रदर्शन करने में जाता था और धरने प्रदर्शन भी कोई बड़ी मांग के लिए नहीं, अपनी तनख्वाह लेने के लिए कर्मचारी धरने प्रदर्शन किया करते थे। तो इतना ज़्यादा भ्रष्टाचार था कि सारा पैसा भ्रष्टाचार के उस पर चढ़ जाता था। पिछले दो साल से हमारी सरकार है नगर निगम के अंदर और दो साल से लोगों को हर महीने के पहले हफ्ते उनके अकाउंट में तनख्वाह आ जाती है। पिछले दो साल में एक भी इंसिडेंट ऐसा नहीं हुआ जब सफाई कर्मचारियों को धरना प्रदर्शन या हड़ताल करनी पड़ी हो। जबकि उसके पहले पंद्रह साल जब बीजेपी की सरकार थी, आप उठा के देख लीजिए कि लगभग सफाई कर्मचारी, दूसरे कर्मचारी हड़ताल पे ही रहते थे, काम पे कम रहते थे, हड़ताल पे ज़्यादा रहते थे। लेकिन पिछले दो साल में हड़ताल नहीं करनी पड़ी अपनी तनख्वाह लेने के लिए, हर महीने के पहले हफ्ते उनकी तनख्वाह आ जाती है।